Zarchiver के अंदर ये लिखा जाता है जब हम किसी file को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, ओवरराइट फाइल्स, ठीक है। यहाँ पे ओवरराइट फाइल्स करके लिखा आता है, तो आपको क्या करना होगा जिससे कि आपका एक्सट्रैक्ट सही हो सके या फिर एक्सट्रैक्ट कंप्लीट हो सके। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे हमारी एक file है जिसको मैं एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ और जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ एक्सट्रैक्ट के ऊपर, जैसे अभी हम वापस से करेंगे, ठीक है, यहाँ पे जैसे हम एक्सट्रैक्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से लिखा आएगा ओवरराइट फाइल्स। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पे आपका जो भी आप एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, इससे पहले आपने इस file को एक तो एक्सट्रैक्ट कर रखा होगा या फिर इसी नाम से सेम फोल्डर ऑलरेडी बन चुका है, ठीक है, इसी नाम से ऑलरेडी एक फोल्डर बन चुका है। तो इस वजह से यहाँ पे आपको बताया जाता है कि ऑलरेडी एक फोल्डर बना हुआ है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, एक तो रीनेम है, यानी कि आप इस file का जो नाम है वो रीनेम कर सकते हैं, बदल सकते हैं। दूसरा Skip का ऑप्शन है और तीसरा है Replace. Skip करेंगे तो ये file जो भी ऑपरेशन आप कर रहे हैं, जो भी एक्सट्रैक्ट वगैरह कर रहे हो, वो कैंसिल हो जाएगा। और लास्ट वाला है Replace, यानी कि जो फोल्डर आपका ऑलरेडी है उसके अंदर ही इस ये सारा डेटा चला जाएगा और पहला फोल्डर ऑटोमेटिकली जो है हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो इन तीन ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली रिमेन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड देना है और जैसे आप पासवर्ड यहाँ पे अपने डाल दोगे, जो अगर file प्रोटेक्टेड है पासवर्ड से, तो वो डालने के बाद आपका नेक्स्ट जो खुलेगा वहाँ पे आप जो फोल्डर का नाम है वो डाल सकते हो और फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। और बाकी अगर Replace करेंगे तो आपका डायरेक्टली ऑटोमेटिक हो जाएगा, ऑलरेडी जो फोल्डर है उसके अंदर ये हो जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं काइन मास्टर से रिलेटेड है तीन फोल्डर है जो कि हमने Replace किए हुए हैं। यहाँ पे वन और टू इस तरीके से उसके आगे इन ब्रैकेट बन चुका है। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।